हेलो गाइस, तो उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज के वीडियो में मैं आपको audio manager के बारे में बताने वाला हूँ कि कैसे आप इसे यूज़ कर सकते हो। जो भी फ़ोटो, वीडियो, ऑडियो होंगी वो आप कैसे हाइड कर सकते हो। इसके लिए दोस्तों आपको वीडियो को पूरा एंड तक देखना है और वीडियो को स्किप बिल्कुल भी नहीं करना है। तो इसके लिए गाइस सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है, ठीक है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको लिख देना है audio manager. तो आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। आपने इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। मैंने इसे ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है, इसलिए मैं इसे ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। इतना करने के बाद आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अभी गाइस यहाँ पर ऊपर जो audio manager लिखा हुआ है वहाँ पर आपको होल्ड करके रखना है, ठीक है। ऐसे टैप करना है और दो या एक सेकंड के लिए टैप करके रखना है, तो आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो अभी गाइस यहाँ पर आप अगर पिन कोड सेट करना चाहते हो तो यहाँ पर आप पिन कोड पर क्लिक कीजिए, और अगर आप पासवर्ड बनाना चाहते हो तो पासवर्ड पर क्लिक कीजिए। मैं भी यहाँ पर पासवर्ड बना रहा हूँ क्योंकि ये बहुत सेफ होता है, तो इसको हमें रिमूव कर देना है। यहाँ पर आपको अपना कोई भी पासवर्ड डाल देना है, ठीक है। जैसे कि मैं अपना नेम डाल देता हूँ यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर, ठीक है। तो इतना करने के बाद आपको यहाँ पर सेव बटन पर क्लिक कर देना है। तो अभी गाइस आपको फिर से ओके पर क्लिक कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको ध्यान से अपनी जो भी रिकवरी ईमेल डाल देनी है, ताकि बाद में अगर आप कभी पासवर्ड को भूल जाते हो तो आपको ये बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अपना जो ईमेल है वो डाल देता हूँ, ठीक है। ईमेल डालने के बाद यहाँ पर मैंने ओके पर क्लिक कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर फिर से ओके कर देना है। इतना करने के बाद आपको अभी जो भी परमिशन मांगेगा वो आपको अलाउ कर देनी है, या फिर कि मैंने यहाँ पर ओके किया और अलाउ कर दिया, तो मैंने सभी की सभी परमिशन अलाउ कर दी हैं। अभी दोस्तों फिर से आपको वहाँ पर audio manager पर होल्ड करके रखना है और यहाँ पर अपना जो पासवर्ड आपने बनाया था वो यहाँ पर डाल देना है। मैं भी गाइस यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल के यहाँ पर ऑटोमेटिकली फिल हो जाएगा, आपका जो अकाउंट है ऑटोमेटिकली खुल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको अभी कुछ भी हाइड करना है वो आपको मैं बताता हूँ कि आपको फ़ोटो, वीडियो, ऑडियो कैसे हाइड करनी है अपने। तो यहाँ पर गाइस अगर आपको कोई भी पिक्चर हाइड करनी है तो आपको यहाँ पर पिक्चर पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हो तो आपके पास ऊपर यहाँ पर देखिए प्लस का आइकन आएगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पर आपको कोई भी फोल्डर क्रिएट कर देना है, जो भी आपको फोल्डर बनाना है, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर मैं बना देता हूँ एक फोल्डर यूट्यूब, ठीक है। ये लिख के मैं क्रिएट फोल्डर कर देता हूँ। अभी गाइस इस फोल्डर को आपने ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको ऊपर एक प्लस का आइकन दिख रहा होगा, यहाँ पर आपने क्लिक कर देना है। अभी गाइस यहाँ पर गैलरी सेलेक्ट कर लेना है और अभी आपके गैलरी में जितनी भी फ़ोटोज़ होंगी वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं अभी कुछ आपको एग्जाम्पल के तौर पर कुछ फ़ोटोज़ यहाँ से हाइड करके दिखा देता हूँ। जैसे मान लीजिए मुझे ये ये, ये और ये, ये चार फ़ोटो हैं जो ये मुझे हाइड करनी है। तो यहाँ पर आपको इनको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद नीचे आपको हाइड सेलेक्ट फाइल यहाँ पर क्लिक कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको जिस भी फोल्डर में इसे डालना है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर ओके बटन पर प्रेस कर देना है। तो इतना करने के बाद आपकी जो भी फ़ोटो होंगी या गैलरी पे चली जाएंगी और वहाँ पर हाइड हो जाएंगी। और अभी गाइस आपको बताता हूँ कि आपको इन पिक्चर्स को वापस अपनी गैलरी में कैसे डालना है, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों इन पिक्चर्स को हाइड करने के लिए सिंपली से आपको उसी फोल्डर को सेलेक्ट कर लेना है और आपको यहाँ पर फिर सभी सेलेक्ट ऑल कर लेना है, ठीक है। सेलेक्ट ऑल करने के बाद आपको नीचे यहाँ पर एक अनहाइड का ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर आपने क्लिक कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर जैसे ही आपने जैसे जिस फोल्डर पे भी इस पिक्चर को डाला होगा, हाइड किया होगा, वो बाय डिफ़ॉल्ट वही फोल्डर आ जाएगा। लेकिन अगर आप इसे किसी और फोल्डर में मूव करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको फाइल पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको कोई भी यहाँ से फोल्डर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। फोल्डर सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर अनहाइड पर क्लिक कर देना है। तो सारी जो गैलरी में जो भी आपने पिक्चर हाइड की थी वो सभी के सभी आपकी गैलरी में पहुँच चुकी हैं उसी जगह पर जहाँ पे आपने उन पिक्चर्स को हटाया था। तो इसी तरह से गाइस आप Audio manager में पिक्चर, वीडियो, ऑडियो को हाइड एंड अनहाइड कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। अगर आपके लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल हो तो इसको लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thanks for watching.